नमस्कार विद्धिर्थिमित्रों केम छो मजामाने सरस तमें बदा खुश छो मजामा छो गरे बेठा यूटूब ना मध्यम थी अभ्यास करो छो ब्रहाबर ने आजे आपने धोरण आठनी अंदर विशेविज्ञान प्रक्रण नमर 10 तरोण आवस्ता तरफ आपड़े अगावना लेक्चरों नियंदर लिंग निश्चेन नी गटना केवरते बने छे एटले के नर्सिश्यू औने माधा शिश्यू नो जन्म एले के नर्सि डिद्धान, अपड़े आनी अंत्संत्राउऋ सीवेना बिजया अंतस्त्राओ पण आपण शेर्नम हूद्पन थाई लिएत थायरोशिन अंत्स्त्राओ , एड्रिनालीन, अंतस्त्राओ ...प्राबर आणै कई ग्र declen NICK चर्चा मizations, यह पणिो करे ले इवरते ते 230 टिंड़े आपने गहिवक्तिय चर्चा करी हुथी. अवे विद्यर्थी मित्रों खास आपने ये जो आनू छे के अवे जो ट्रोपिक छे ये वाद आपने करी है तो स्वास्थिय. तो अग्यर्थी अधर्वर्ष्ति जे उम्मर छे ए उम्मर दर्मियान आपना स्वास्थिनी खुबज कार्जी राकवी पड़े। कारण के आ समय दर्मियान आपना शेरिर्मा श्यार्रीक औने मान्सिक एवा घणावेदा फिरफारो छे इथता होए छे। एमा खासकरीने पोश्णनी बाबत छे एमा तो बहुज कार जी राकवी पड़े। कारण के आ समय दर्मियान आपनो जे समय गाड़ो छे एव व्रुद्धी नो शमय गाड़ो छे। मांसिक बुद्धीनों विकास थाई छे, एव प्रांत शाररीक जे छे, एनो पन विकास थातो होये छे। एटले जो पुर्ता प्रमणमा सम्तोल आहार जो लेवामा न आवे, तो आपणी जे वृद्धी छे, एने असर थाई शके छे। एटला माटे आपणे पोश्चनक्षम संतुलित आहार आपणे लेवा जोईए, तो इए क्यों आहार लेवा जोईए, इए आपणे चड़चा करवानी छे, तो व्यक्तिनी शाररीक तेमाज मांसिक तंदुरस्ती, ते व्यक्तिनों स्वास्थिया क्यावाई, आपणे हम थैक आपणों जे स्वास्थे छेई सारू कई शकाए, कोई पन उम्मर्नी व्यक्तिना शेरिरने स्वस्थ राखवा, माटे तेने संतुलित आहार नी जरूर पडे, कोई पन उम्मर्नी व्यक्ति होई, मारा उम्मर्नी व्यक्ति होई, कि पछे तमारा उम्मर्नी व्यक्ति होई, क पोतानी स्वच्छतानू ध्यान राखवु जोईए अने परियाप्त शार्रीक कसरत्पन करवी जोईए तरुणावस्था ज्यारे शरीर वुर्द्धी करेछे त्यारे उपरनी बाबच्चे खुबज आवशक बने रेचे मेहमनाज कीदू के बै तरुणावस्थानी अंदर आपणों स्यारीक वुर्द्धास थतो होईछे तो आ समय दर में आपणों जे आहार छे एक येवो होवो जोईए इने अपणे चर्जा करिए तो तरुणावस्थामां तीवर वुर्द्धी तेमज विकास ली अवस्था छे तो आजे तरु आथी कोईपण तरुणना आहार नुँ आयोजन अत्यन्त कार्जी पुरुवक करवु जोईए तमे अभ्यास करी चुकिया छो के संतुलित आहार एक लेश्यू ब्राबर ने के एक एवो आहार के जिनी अंदर थी आपणने बधाज प्रकरना पोश्यक्तत्व मड़े रेता एवा आहार ने आपणे संतुलित आहार केवामा आवे छे। के खोराकनी अंदर प्रोटीन, कार्बोदीत, चर्बी, वितामीन औने खनि जिक्षार नी परियाप्त मातरामा हाजरी। ब्राबर संतुलित आहार कोणे के एवाए। ब्राबर ने तो ए आपणे जुईए तो स संतुलित आहार इतले के कार्बोदीत, प्रोटीन, चर्बी, खनिजिक्षारों, खनिजिक्षारों नो परियप्त मात्रामा हाजरी होए सद्सक्रामा आव выход, आपनों भारतिये भोजन जेमा है जे संतुलित आहार थे या लिएजिक्षारों, तो आएक संतुलित आहार थे ऐसे होचे। दूद पोतेज एक संतुलित आहार छे, कांके दूद नी अंदर लगबग बद्धाज प्रकार ना पोश्याप्त तो आवेला होये छे, आ समेदेर में दूद आपणे वधारे पीवु जोईए, उप्रांत फडपन आपने पोश्यान आपे छे, शिश्यstagने माताना दुदमाथी संपूद पोश्यान प्राप्त ठाईछे, जेनी तेओने जरुर्यात होये छे, तो बाडत नानू होई, त्यारे एना मातानों जे दूद छे, ए दूदमाथी पन शंपूद पोश्यान मरतो होइ छे, ये वक ते एनों विकास करौमा खूबज जरूरी होये छे, लो तत्व आयर्ण, जे खुब जरूरी छे आ उम्मर्नी अंदर, जे ने आपड़े आयर्ण क्यावाम आवे छे, तो लो तत्व एलेके आयर्ण छे ए रुदिर्णू निर्मान करे छे, प्रस्ण पूछाए बाई, कि बाई रुदिर्णू निर्मान करवा म माटे कौन जवाबदार छे तो रुधिरन निर्मान माटे आपने आयर्न लोह तत्व छे ए जरूरी छे तथा लोहती बरपूर खोरात लेवो जेवाके लिला पांदरावार शाकबाजी गोड मांस संत्रा आमडा वगेरे किश्योरो माटे सारा छे तो लोह तत्व छे आ उम्म निर्मान खुब जरूरी छे एटला माटे आपने केवो आहार लेवो जोईए तो लोह तत्व ती बरपूर होए एवो तो लोह तत्व ती बरपूर होए एवो आहार काई हो छे तो लिला पांदरावारी शाकबाजी पच्छी गोण मांस प्राबर त्यार पच्छी आपड़े संत्रा आने आमड़ा आपड़े आवा आहार नो उप्योग करवो जोईए एमा तो आपड़े खास मांस छे खाता नथी होता एले आपड़े आनो कोई जरूर नथी प्राबर साइबे की दुने आपड़े मांस खावू जोए एव जरू न थी मांस सीवाई गणा बदा पोशक्तव आपड़े आहार एवा चेक जेनियंदर थे लो तत्व पुष्कर प्रमणमा मड़ी रहे छे जेमके शाग बाजी छे पांदर आवारी पालग छे तांदर जो छे मेथी छे एवी शाग बाजी न उप्योग करो कि जे थे वधारे प्रमणमा लो तत्व आपड़े रहे तमारा बपोर्णा और रात्रिना भोजन ना खाद्य पदार्थो नित पास करवानी छे कि तमने पुर्ता प्रमणमा पोशक्तत्व आहर मड़े छे कि नई ए चेक करवानू छे श्यू बोजन संतुलित तेमाज पोशक छे, श्यू तेमाँ एवा खाद्येपदार्थों सामेल छे, कि जे उर्जा प्रदान करे छे, तो तमने पुर्ता प्रमाण माँ पोशक ततो नई मडए, ये संतुलित आहर नई मडए, आजे बटेटा खाता तो बिजा दिव से तमारे विजू श्यू खावू पड़े, ये अठवडेनू जे भोजन छे, इतमे चेक करो, कि तमे काया कैवा प्रकार ना, कठोड नो उप्योग करो छो, कठोड नो उप्योग खराक तरीके करो छक नथी करता, लेला पांदर आवरी श्याक बाजी ये ठड़े में एक खावू छो के नथी खाता, आब बदू आपड़े जोवू पड़तू होए छे, तो आ जे खाद लो है प्रतेपादार थो छे, बाइबर कायाा कै यापन निस्वी प्रदाण करेसे प्रोटीन युप रांत चरबू तै में सरक्रापन शामेल, जे उर्जा प्रदान करेसे तो फड अने शैकबाजी विश्ये श्यू ख्याल छे, जे रक्षनात्मण ख्योग थे तो फड नन जमानों फास्ट फूड नो थाई गयो छे विद्ध्यार्थी मित्रों, पाणिपुरी एक खराक तरीके उप्योग लईये छे आपड़े, खरे-खरे खोटी वस्तु छे, तो चिप्स अने पेकिंग फूड अत्वा तो डब्बामा बंद खराक स्वाधिस्ट होई छे, नियमित भोजन ना भोगे न खावो जोईये, कारण के तेमा पोषण परियाप्त मात्रामा होतु नथी, त्यारे जमानों छे बदो, फास्ट जमानों थाई गयो छे विद्ध्यार्थी मित्रों, आपड़े आ उम्मर मा खास, खावानी वधारे इच्छा थाए बदू, खाव एनो वांदो नथी, पन एन्ने भोजन ना भाग रूपे नई, के बे साथ वागे साड़ा साथे जमानों थे, आंठ वागे जमानों थे तो एना पहला तमे पाणे पुली खाव, तो तमने ए परियाप्त भोजन मलतू नथी, पन आपड़े जे खोराक ना भोगे नई ब्राबर ने, एले प्रस्ण पुछाएशे, क्या आपड़े चिप्स के पेकिंग फूड वारा खोराको लेवा न जोए, कारण आपो, कारण के चिप्स अने पेकिंग वारा जे खोराको छे एमा, इस्वादिश्ट होए छे, परन्तु एमा परियाप्त मात्रामा पोशक्तत होता न थी, माटे एवा खोराक आपने लेवा जोए, नहीं, अईया प्रवतिए 10.4 छे, ये तमें जोईले जो, 10.5 छे, ये पन तमें तमें तमारे जोईले जो, अईया आपनने आकृती आपेली छे बाजुमा, इने इंदर आपनने कई-के वस्तु आपने खोराक तरीके प्रोटीन पुषकर प्रमार्मा मडशें, तो आ वाद थे आपने आहार ने, कि क्यावा प्रकार नुँँ आहार आपने लेवा जोईले, तो संतु लित आहार, कजे नी अंदर बध्दाज प्रकार ना शागबाजी आवी जाए, और बध्दाज प्रकार ना पोशक्ता तो आपने इमदे रहे, दू दू नियमी ते सेवन करता रहे हूं तू आरै पछी भ्यक्ति गत श्वस्ता आपने पोतनी स्वस्ता आते राखवी पड़े तो प्रत्यक व्यक्तिये करीensa प्रए दर्रोज स्नान करूं सवार वेला उठी अने स्नान करिले उजुए किश्योरो माटे आत्यांद जरूरी छे कारणके प्रस्वेद ग्रंथी वदू पड़ती सक्रियता थी शरीर मा दूर्गन उत्पन्न थती होये छे कारणके आ समय दर्म्यान आपणी जे प्रस्वेद ग्रंथी वचे खुब जे शक्रिय होये छे एले प्रस्वेद वधारे वड़े छे जेना कारणे दुर्गन्द मारती होये छे एटले के आपणे दरेके स्नान करवू जोईए शरीना बध्धाज भागोने स्नान करती वखते सारे रिते साफ करवा जोईए और शरीना दरीक दरीक भागने सरस्रीते आपणे साफ करवा जोईए जेथी बेक्टेरिया छे एपण निकड़ी जाए जो सफाई न राखवा मा आवे तो बेक्टेरियल संक्रमन थवानी सक्क्यता रहेली छे औने एचेप लागी शके छे छोकरियो ए रुतुस्त्राव दर्म्यान सफाई नू विशेश ध्यान राखवा जोईए तो रुतुस्त्राव जारे थतो होए छोकरियो नेंदर त्यारे एनिदर खुबज ध्यान राखवा पड़तो होईचे सफाई विशेश करवी पड़ती हुआए छे, तेवे पोताना रुतु चक्रानु ध्यान राखी ने अगाव थी तैयार रहू जोईए, और रुतु चक्रा छे इनु ध्यान पन राखू जोईए, ब्राबर के मासिक्स्तराव क्यारे थसे, ये पन आपड़े ध्यान राखू ज आप विजो जे तबक को छे, व्यक्तिकत स्वस्ताने आपणे वाद करी प्राबर 3G वाद करी आपणे के श्याररीक वियायाम, श्याररीक वियायाम पन जरूरी इचे विद्यारती मीत्रों, तो खुली ताजी हवा माँ, फर्वु तथा रम्वु, श्यरर ने चूस्त तेम तमने ताजो अक्सिजन मड़े, जेती शरीर छे ए चुस्त अने स्फूर्तिलू आपणे राखी शकिया छे, बध्धाज तरुन छोकराओ, तेमा जो छोकरियो ये, बहार फरवू, व्यायाम करओ, तथा रमवू जोईए, आकरिया तमारे करवी पड़े, तमें व्यायाम करओ कसरत करवा सवारे, चालवा जाओ, बराबर जेना कराने अपने शुद्ध अक्सिजन मड़े, आपने अपने स्वास्थ्या सारू रही शके, आये कितलीक पवराणिक मान्यताओ आपीचे खोटी, कि आपने प्रकर्ण नौमा औने मन्दुष्ये ना प्रजनन संबद्नित व कि लिएले थी चालिया आवती हुए छे, तो एनी जे विग्न्यानिक आपने भणी गिया विग्न्यानी अंदर, तो हवे आपने तर बिद जानों जूए क्ये ह आपने जोईए तो कई-कई मान्यताओ छे इ आपने जोईए तो किटलीक मान्यताओ छे नीचे आपन आपेली छे जे आना संबदी तर्क उत्पन करी शको छो कि तमे परोनिक अथा तो खोटी मान्यता छे एनो आधार कोई न थी एक पहली मान्यताओ आइवी छे कि रुतु श्त्रावना समवए जो कोई चोकरी शोकराने जूए तो तो टेक गर्भवती बनी जायी छे आ पेली बान्यता छे, आ बाउ जुनी मान्यता छे, तेर हाल तो एव कोई विचारतो नथी, पन पेला एव हतु, कि मान्यता आवी आते दले ए घर माथी बार नो निकड़े, गर्नी अंदर पुरायरे, जितला दिवस मासिक स्त्राव शरूरे है, त्यां सुधी, रुतु स्त् कर दो शरूरे छे, बराबर, बीजु, कि संत्तन झे जाती माठे माता जवाबदार छे, हजु पनलो कोई वा माने छे, कि इसंतती छोक्रायरे छोक्री एना माठे जवाबदार आढ़े, लिंग निचे नी गटना मा, X और YG क्रोमोजाम्स खे, पुरुस्च निवंदर छे, अन एना कारणे नर जन्दम छे के मादा शिशु जन्दम छे ए नक्की थतु होये छे तो एपन आपणे वे एमाथी बाहरावू जोईए रुतुस्त्रावनी अवस्थामा छोक्रेनु रसोडामा काम करणू निश्यद छे आपण जी प्रचलित छे के बेजार रुतुस्त्राव जे होये ब्राबर ने त्यारे ए अवस्थामा ए रसोडानु काम छे करी शकते नथी होती ब्राबर던 ने तो ये पन एक मान्यता छे करें बध्र हाच काम करी सक्के छे कारनों एक पुद्रती प्रक्रिया छे अनुस्ब्रती प्रक्रिया थवान लिगा वस्थी तासलिस काम करींू досू सखे रसोडा पदार्थोने ना कहो, से नोटु ड्रक्ष नश्याखरक पदार्थो, बीडी, सिग्रेट, तमाकू छे इन श्याखरक पदार्थो चे विद्यरथी मिद्रू, तो एना थी हम्मेशया तमे दूर रहे जो, कारण। इना थी आपणों स्रुरु छे एने नुख्यान पच्तू हो तो तरणावस्था व्यक्ति ना शार्रीक तिमज मांसिक सक्रियतानो समय छे। जे वृद्धी नो एक सामन्य भाग छे। तेथी मुझुण के असुरक्षित्तानो अनुबव न करो। जियां सुधी कोई दवा डॉक्टर द्वारा आपवामा आवेली न होय। तियां सुधी तो जे वृद्धी न शार्रीक तिमज मांसिक तान पना अनुबवता होय। तो ए समय दर्मियान कोई आपण एमकेक भेतमे आ दवा लेवा थी आवदू तमने थसे नई तो आपणे एवी दवा लेवी जोहिए नई डॉक्टर ने सलाह वगर कोई पन प्रकार ने दवा ले ड्रक्स नस्याकारक पदार्थ छे जेनी टेव पड़ी जाए छे जो तमे तेनुँ सेवन एकवार करो छो तो तमने सतत ए लेवाने इच्छा थाए तो ड्रक्स छे आ एक प्रकार नू तान माती बाहर आवा माटे जो तमे एकवकत लेशो तो तमारे पची वारेगडी आजे ड्रक्स छे आपड़ा जीवन ने पन बर्बाद करी नाकतू होए छे और इसमेगारा देल में आबदा बेदलाओ आवाना छे तमारा मापन तमे पन ध्यान राग जो कि तमे कोई खोटी नश्याकारत पदार्थ होने अंदर चड़ी नह जता प्राबर तमे एड़ी व आमनों वाइर्स छे आना आ वाइर्स थी आ रोग फेला तो होए छे आ वाइरस एक रोग ग्रस्त वेक्ति थी स्वस्थ वेक्ति मा ड्रग्जना उप्योग करवावारी सिरिण्ज द्वारा पन थही शके छे आपने जारे ड्रग्ज लेवा मावे त्यारे इंजेक्षिन नी मदधी लेवा मावत होए क्यारे तो जारे एंजेक्षिन नी जे सिरिंज छे ए ड्रग्ज वारा जे दरदी लिधी होए व्यक्ते लिधी होए यचाई विवारो एने जो तमने आपवाम आवे तमने तो ए रोब तमने पन लागो पड़ी शके छे। वाइरस नुँ संक्रमन विजामाध्यम जेवाके पिडित रोगी एले के माता द्वारा संतानमा दूद द्वारा थाई शके छे। जो एडिस युक्त कोई माता होए और एने जो पताना बाड़त जो दूद पावामा आवे तो एना द्वारा पन एडिस थावानी शकेता रहेली होए छे। पीडाता व्यक्तिनी साथे जातिय संपर्क बनावाथी पन आ रोग फ्यालाई छे। तो जे HIV युक्त दर्दी छे के व्यक्ति छे एनी साथे तमें शारीक संबंद बांधो तो पन आ रोग थावानी शकेता रहेली होए छे। जातिय संपर्क छे ए बनावाथी रोग फ्यालातो होए छे। तो आ आपड़े प्रकणिंदर अभ्यास कर्यों के तर्णु आवस्थामा कई-कई बाबतों आपड़े ध्यान राखू जोई है। हवे विद्धियर्थी मित्रों अईया एक तर्णु द्वारा गर्भधारन आपना पेलू छे। तो एपण आपड़े जानी लहे है कि आपना दिशमा छोकरी माटेनी लग्ननी उम्मर अढ़ार वर्ष नक्की करवा मावी छे। कांके 12 અड़ार्वर्ट न एक ग्यार्थ, 18 ન उम्र छे ए side ન जले शार्रीक फिर्फार्ट हता होए छे, एमां थी हर आवा में टेना प्रयत्नों करें छे. तो ए उम्र छे ए मात्रूत अधर्डहर्ण करौ माटे सक्षम हतों, न थी 156-प न किकी करौ मावी छे. उठावा माटे सक्षम होती नथी अने मांसिक तकलिप होती गेराईल रहे छे इतला जमाटे सरकारे अधार वर्स चे ए तरूनियों माटे अधार वर्स नकी करो मावेला छे बराबर तो हवे जे स्वाध्यय चे इना प्रसुन जाबू तमें जाते लखी शकाओ छो ठेंक यू झाल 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 झाल